Hello friends, welcome to literary love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Victorian poet G M Hopkins की एक सोनेट के बारे में जिसका नाम है the sea and the skylark. इसे 1877 में लिखा गया था। ये सोनेट एक Italian sonnet है, यानी इसकी 14 लाइंस एक ऑक्टेव और एक सेस्टेट में बांटी गई हैं। साथ ही इसकी राइमिंग स्कीम है A B B A A B B A C D C C D C. Friends, इस पोएम की एक और टाइटल है, एक पुरानी टाइटल है जिसका नाम है वॉकिंग बाय the Sea. इस पोएम में सी का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। दो आवाज़ों के बारे में बात किया गया है यहाँ, जिसमें से एक आवाज़ है सी यानी समुद्र की और दूसरी आवाज़ है स्काईलार्क, एक बर्ड है स्काईलार्क, उसकी आवाज़ के बारे में यहाँ पे बात किया गया है। इस पोएम की थीम है downfall ऑफ humanity, यानी किस तरह ह्यूमन लाइफ जो है वो दिन ब दिन घटती जा रही है, उसकी जो हालत है वो दिन ब दिन और बेकार होती जा रही है और ह्यूमंस जो हैं वो nature से दिन ब दिन दूर होते जा रहे हैं। फ्रेंड्स, जी एम हॉपकिंस का पूरा नाम था Gerard Manley Hopkins. वो एक विक्टोरियन पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 28 जुलाई 1844 में और उनकी डेथ हुई थी 8 जून 1889 में। साथ ही उन्होंने अपनी पोएम्स में स्प्रंग रिदम का यूज़ किया था, इसके लिए वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे और उनकी पोएम्स में ज़्यादातर nature और रिलीजन के थीम्स हुआ करते थे। उनकी फेमस पोएम्स में pied beauty, God's grandeur, the wind over, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। On ear and ear noises too old to end trench, यानी दोनों ही कानों पर कुछ आवाज़ें आती हैं जो कि इतनी पुरानी हैं कि वो कभी ख़त्म नहीं होंगी। टू ओल्ड टू एंड यानी इतनी पुरानी हैं कि अब वो कभी ख़त्म नहीं होंगी। Right the tide that ramps against the shore, यानी दाएं तरफ जो है टाइड की आवाज़ आ रही है, समुद्र की लहरों की आवाज़ आ रही है जो कि क्या कर रही है, शोर पर यानी किनारे पर जाकर जोरों से टकराती हैं और उससे एक आवाज़ आती है, वो आवाज़ राइट साइड से आ रही है। विथ अ फ्लड और अ फॉल, यानी या तो पानी का बहाव इतना तेज़ होता है जैसे कोई फ्लड हो, या फिर बहुत ही धीरे पानी बहती है जैसे कोई छोटी नदी हो। दोनों ही तरह से पानी के बहने की स्पीड होती है। लो लल ऑफ और ऑल रोर, और आवाज़ कैसी आती है तो कभी-कभी बहुत ही धीमी आवाज़ आती है, लो लल ऑफ, और कभी ज़ोरों से गरजने की यानी रोर की आवाज़ आती है। यानी ये जो पानी जा कर के किनारे पर टकराता है, अगर धीरे से टकराता है तो धीमी आवाज़ आती है और ज़ोरों से टकराता है तो बिल्कुल किसी रोर की तरह आवाज़ आती है।
Frequenting there while moon shall wear and wend. और ये चीज़ तब तक चलती रहेगी जब तक कि वो चांद पुराना नहीं हो जाता और घिस कर रुक नहीं जाता। वियर का मतलब यहाँ पर होता है घिस कर पुराना हो जाना, यानी पोएट का कहना है कि चांद जो है वो पुराना हो जाएगा, वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये जो पानी का बहाव है ये इसी तरह चलता रहेगा, ये कभी नहीं रुकेगा। क्योंकि स्टार्टिंग में ही पोएट ने कहा था कि ये जो साउंड्स हैं ये टू ओल्ड टू एंड हैं। Left hand of land I hear the lark ascend. अब ये राइट साइड के बारे में था, लेफ्ट साइड में पोएट कहते हैं कि लेफ्ट साइड से उन्हें लार्क की आवाज़ आ रही है और वो लार्क क्या कर रही है, वो असेंड कर रही है, यानी वो हवा में उड़कर ऊपर जा रही है। His rash fresh rewinded new skinned score. यहाँ पे पोएट का मतलब है लार्क के गाने से, लार्क का जो आवाज़ है वो रैश फ्रेश है, यानी उसमें किसी तरह की कोई खराश नहीं है, बिल्कुल फ्रेश सॉन्ग है। रीवाइंडेड यानी बार बार एक तरह का, जब चिड़िया बोलती है, कोई भी चिड़िया बोलती है तो एक ही तरह का साउंड जो है वो बार बार रिपीट होता है। तो उसी के बारे में पोएट कह रहे हैं कि जो साउंड है वो रीवाइंडेड है और न्यू स्कीन्ड है, यानी पोएट ने पहली बार इस साउंड को सुना है। तो बहुत ही मेलोडियस सॉन्ग है और पोएट का अटेंशन जो है तुरंत उस लार्क की तरफ चला गया। In crisps of curl of wild winch whirl, यानी पोएट कह रहे हैं कि ये जो आवाज़ है ये बिल्कुल गोल गोल राउंड एंड राउंड टाइप की आवाज़ है और ये जो आवाज़ है ये आपस में बिल्कुल मिक्स्ड है। बहुत सारी यहाँ पर कॉन्सोनेंट्स का यूज़ हुआ है, आप देख सकते हैं लेटर्स रिपीटिशन ऑफ साउंड है। तो पोएट कह रहे हैं कि जो लार्क की आवाज़ है ये बहुत स्पेशल है, ऐसा लगता है कि ये आवाज़ आपस में उलझी हुई है, एक तरह की यहाँ पर मिस्ट्री पोएट क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं लार्क की आवाज़ से। And pour and pelt music, और म्यूज़िक को एक तरह से कहें तो यहाँ पर पोर किया जा रहा है। पोर का मतलब होता है एक बर्तन से दूसरे बर्तन में डालना, और पेल्ट का मतलब हुआ जैसे छोटे-छोटे कंकड़ों को गिराया जाता है। तो पोएट कह रहे हैं कि ये जो लार्क है ये अपने म्यूज़िक को हम पर एक तरह से कहें तो गिरा रही है या हमें अपना म्यूज़िक दे रही है। Till none's to spill nor spend, और ये तब तक हमें म्यूज़िक देते रहती है जब तक इसके खुद के पास कोई म्यूज़िक ना बचे, ना ही इसका म्यूज़िक जो है वो बह कर कहीं नीचे गिरेगा और ना ही इसके पास इतना म्यूज़िक होगा कि वो उसे कहीं और खर्च कर सके। यानी लार्क ने अपनी मेलोडियस वॉइस को ह्यूमैनिटी को एक तरह से गिफ्ट में दे दिया है ताकि हम उसके इस सॉन्ग को एंजॉय कर सकें।
How these two shame this shallow and frail town, यानी किस तरह से ये दोनों जो हैं इस कमज़ोर शहर को, शैलो और फ्रेल टाउन यानी जो छिछला टाउन है जो बहुत ही गिरा हुआ है अपनी ह्यूमैनिटी में, ऐसे टाउन को ये कैसे शेमफुल फील करवाते हैं, शर्मिंदा कर देते हैं। How ring right out our sordid turbid time being pure, और कैसे ये दोनों हमारे इस गंदे और इम्प्योर, सॉर्डेड टर्बिड ये दोनों इम्प्योरिटी के लिए यूज़ होने वाले एडजेक्टिव हैं। तो पोएट कहते हैं कैसे ये दोनों हमारे इस गंदे और इम्प्योर समय में बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं, और वो भी क्यों, तो अपनी प्योरिटी के कारण। यानी ये जो सी का साउंड है वो भी बहुत प्योर है और साथ ही ये जो स्काईलार्क का साउंड है ये भी बहुत प्योर है। We life's pride and cared for crown. We, we यहाँ पर किसके लिए यूज़ हुआ है, तो ह्यूमैनिटी के लिए। यानी ह्यूमैनिटी क्या है, ये लाइफ की प्राइड है, जो ज़िंदगी है उसके लिए एक तरह से कहें तो गर्व है, प्राइड है। और ह्यूमंस जो हैं वो इस प्लानट के क्राउन्ड पीपल हैं। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर की जो एनिमल्स हैं, जो प्लांट्स हैं, लिविंग थिंग्स हैं इस प्लानट पर, इन सभी पर हमारा ही रूल है। तो एक तरह से कहें तो गॉड ने हमें इस प्लानट पर क्राउन करके भेजा है। Have lost that cheer and charm of earth's past prime, मगर हमने उस खुशी को, उस चमक को खो दिया है जो इस धरती पर पहले बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थी, बहुत ज़रूरी थी, जिस चीज़ के कारण हमें गॉड ने यहाँ पर क्राउन किया था, जो चीयरफुलनेस, जो हैप्पीनेस के कारण, वो हमने खो दिया है। Our make and making break are breaking down to man's last dust, यानी हमारा चीज़ों को बनाना और फिर उन्हें तोड़ देना, यानी तोड़कर बिल्कुल बर्बाद कर देना, कहाँ तक, तो इंसान के आखिरी कण तक, टू मैन्स लास्ट डस्ट। यानी ह्यूमंस क्या करते हैं, वो लगातार कुछ चीज़ों को बनाते हैं, बिल्डिंग्स बनाते हैं, फैक्ट्रीज बनाते हैं, फिर उन्हें तोड़ते हैं, और उन्हें तोड़ने में वो एक तरह से नेचर को, या यूँ कहे तो अर्थ की जो नेचुरल ब्यूटी है उसे डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। और धीरे धीरे ये एक तरह से कहें तो खुद इंसानों को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, क्योंकि मैन भी नेचर पर बहुत हद तक डिपेंडेंट है। Drain fast towards man's first slime, और धीरे धीरे ये बहकर ये जो सारी प्रॉब्लम्स है ये कहाँ जा रही है, तो मैन के पहले स्लाइम, यानी यहाँ पर स्लाइम का मतलब है मिस्टेक से, तो ये धीरे धीरे बहकर मैन के फर्स्ट मिस्टेक की तरफ जा रही है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है पोएट ने एडम और ईव के एग्जाम्पल की तरफ हमारा ध्यान लिया है कि जिस तरह उन लोगों ने गॉड की बात को नहीं माना था और एक मिस्टेक की थी जिसके कारण उनका डाउनफॉल हुआ था, ठीक उसी तरह हम ह्यूमंस भी गॉड के दिए इस क्रिएशन की कद्र नहीं कर रहे हैं, अपनी सेल्फिशनेस के कारण इसे डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, और धीरे धीरे ये भी एक तरह से हमें हमारी डिटोरिएशन की तरफ ले जाएगा, हमारी डिस्ट्रक्शन की तरफ ले जाएगा।
फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। इस पोएम में पोएट बेसिकली सी और स्काईलार्क का एग्जाम्पल यूज़ करके हमें गॉड और नेचर के करीब लाने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही ये भी बता रहे हैं कि किस तरह humanity अपनी डिस्ट्रक्शन की तरफ बढ़ती चली जा रही है। तो फ्रेंड्स, ये थी जी एम हॉपकिंस की poem the sea and the skylark.